नमस्कार, आप देख रहे हैं Greater jammu और मैं हूं आपके साथ नीतू सिंह। jammu कश्मीर और डोगरा की आन बान और शान maharajharisingh, जिनका जन्म 23 सितंबर 1895 में हुआ। बहुत बड़े राजा और डोगरा के आखिरी शासक थे maharajharisingh, जिन्होंने jammu कश्मीर में बहुत सारे बदलाव लाए। बच्चों को इसके और अग्रसर किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि maharajharisingh ने jammu के इस इतिहास में किस तरह की चेंजेस लाई हैं, जिसको लेकर आज जो है cooperative public higher secondary school में आज जो है रंगारंग प्रोग्राम है और प्रोग्राम के साथ साथ बच्चों को यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस तरह से जो रिफॉर्म्स हैं महाराजा हरि सिंह द्वारा jammu कश्मीर में लाए गए थे और किस तरह से उन्होंने एक नया बदलाव जो है jammu में लाया, jammu कश्मीर में लाया, उसको लेकर यहाँ पर कुछ प्रोग्राम दिखाए जा रहे हैं। और कल उनकी बर्थ एनिवर्सरी है महाराजा हरि सिंह जी की और उसको लेकर यहाँ पर कुछ प्रोग्राम है। देखते हैं इस प्रोग्राम की कुछ झलकियाँ।
अज्ज कोला बाद सारी इज्जत तेरे हत्थ ऐ, चाहे दुख हो चाहे सुख हो।
जो अपनी रियासत को बचा के रखा और jammu कश्मीर का जो अभिन्न अंग था उसको भारत के साथ मिलाया। इसलिए हमें उनकी जैसे कल जयंती आ रही है 23 सितंबर 1895 में उनका जन्म हुआ, आप सभी जानते हैं। तो हमें बड़ी खुशी उत्साह से ये दिन मनाना चाहिए। इससे पहले jammu कश्मीर में इतना उनका किसी को उनकी कथा के बारे में नहीं ज़्यादा जानते थे, पर हमारे जहाँ jammu कश्मीर के अब युवा राजपूत सभा वगैरह उन्होंने बनी, उन्होंने उनका नाम और उनकी छुट्टी जो घोषित करवाई, मैं उनका भी तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि हमारे डोगरा समाज के लिए एक खुशी का पर्व है कि हमारे रियासत को जिन्होंने बचाया का दिन मना रहे हैं।
अध्यक्ष जी, सचिव जी, अध्यापकगण और मेरे सभी प्यारे मित्रों, आज मैं वंशिका कक्षा 7वीं के माध्यम से आपको महाराजा हरि सिंह के जीवन की कुछ बातें बताने जा रही हूँ। jammu और कश्मीर के अंतिम शासक महाराजा हरि सिंह का जन्म 23 सितंबर 1895 में jammu में हुआ था तथा उनका निधन 26 अप्रैल 1961 को 65 साल की उम्र में महाराष्ट्र मुंबई में हुआ था। jammu कश्मीर के अंतिम राजा रहे हरि सिंह कई मायनों में दूसरे राजा से अलग थे। आइए जानते हैं कश्मीर से उनके राजा बनने और नामांतर राजा बनने की पूरी कहानी।
महाराजा हरि सिंह के पिता का नाम अमर सिंह जम्वाल जी और माता का नाम भटियाली चिक था। अपने चाचा की मृत्यु के बाद 23 सितंबर 1923 को हरि सिंह jammu और कश्मीर के नए महाराजा बने। 1947 में भारतीय स्वतंत्र के बाद महाराजा हरि सिंह चाहते थे कि jammu और कश्मीर एक स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित हो। उन्होंने अपने राज्य को पाकिस्तानी सेना के आक्रमण से बचाने के लिए भारतीय सैनिकों का समर्थन भी प्राप्त किया। महाराजा हरि सिंह एक बहुत ही नेक दिल इंसान थे। 26 अक्टूबर 1947 को महाराजा हरि सिंह कश्मीर के राजा बने थे। बात की जाए महाराजा हरि सिंह की शादी की, तो उन्होंने अपने जीवन में 4 बार शादियां की थी, जिसमें उनकी पहली बीवी का नाम रानी श्री लाल कुंवरबा साहिबा, दूसरी बीवी का नाम रानी साहिबा चंबा, तीसरी बीवी का नाम महारानी दलवत कुंवेरी बीजी साहिबा और चौथी बीवी का नाम महारानी तारा देवी साहिबा था।
About Maharaja Hari Singh. After 75 years, Jammu and Kashmir observed holiday on the birth anniversary of the Dogra monarch Maharaja Hari Singh. Maharaja Hari Singh born on 23rd September 1895 in Jammu. Singh was the son of Raja Amar Singh Jamwal, whose brother Pratap Singh was the king of the state. The British showed a strong interest in Hari Singh's academies after his father passed away in 1909.
धन्यवाद मैम, बहुत अच्छा जो इन्होंने बच्चों ने प्रस्तुतियाँ अपने पेश की महाराजा हरि सिंह के बारे में और उनकी पूरी जीवनी के बारे में बताया कि क्या क्या हमारे समाज में बुराइयां थी और उनको ख़त्म किया और अपनी रियासत को बचा के रखा और पूरे भारत के साथ इसको मिलाया। तो बहुत सारी उन्होंने ऐसी ऐसी पहले प्रथमा चलती थी कि बाल विवाह, जैसे आपने देखा होगा बच्चों ने एक प्रस्तुति पेश की, उस चीज़ को ख़त्म किया। और जो छोटे समाज के लोग थे वो मंदिरों में नहीं जाने की अनुमति थी, उस चीज़ को ख़त्म किया और उन्होंने अपने मंदिरों के दरवाजे खोले और jammu समाज को एक जैसा देखा। और आज हम उसी के खुशी के उपलक्ष्य में हमारे school cooperative public high secondary school and research institute में हमने एक कार्यक्रम रखा था, जो महाराजा कल 23 सितंबर 1895 में उनका जन्म हुआ था, उसकी खुशी में। तो बहुत अच्छा कार्यक्रम हमारे स्कूल में जहां किया गया बच्चों द्वारा। और मैं धन्यवाद करता हूं आप सबका, आपके मीडिया के तरफ से आपका मीडिया का धन्यवाद करता हूं जो आपने भी अपना कीमती समय हमें दिया और अपने पूरे समाज को महाराजा हरि सिंह के जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूं।
जैसा कि हम जानते हैं कि वो हमारी jammu कश्मीर रियासत के बल्कि रूलर थे, शासक थे, डोगरा शासक थे। तो इस आजकल देखो जो हिस्ट्री में पढ़ाया जाता बच्चों को, उनका एक भी वो नहीं होता, लेकिन अब 2014 के बाद हमारी हिस्ट्री की बुक्स में भी ये चैप्टर आ चुके हैं मैम। उसी के अकॉर्डिंग हम बच्चों को बताते हैं कैसा था, कैसे कितनी कुर्बानियाँ दी उन्होंने अपनी रियासत के लिए, कैसे उन्होंने भारत के साथ अपने jammu कश्मीर को मिलाया। तो और भी बहुत सारे उन्होंने सुधार लाए समाज में, जैसे लड़कियों की शादियाँ कर दी जाती थी, बाल विवाह कर दिया जाते थे, तो उसके लिए उन्होंने रोक लगाई। वो एक था कि जो गरीब लड़कियाँ होती थी तो उनकी शादियों के लिए पैसा या पढ़ाई के लिए पैसा नहीं था, तो उन्होंने एक धन देवी ट्रस्ट फंड मतलब खोला था, धन देवी कन्या फंड ये खोला था। जबकि उन लड़कियों की शादी की जाती तो वो फंड वहाँ पे लगाया जाता था। और भी बहुत सारे समाज में उन्होंने हमारे jammu कश्मीर रियासत के समाज में बहुत सारी मतलब कि अपना सुधार लाए थे उन्होंने, तो उनका हमारी jammu कश्मीर रियासत के बहुत ही एक योगदान रहा है।
तो जैसे कि देखा आज आपने cooperative public higher secondary school में बच्चों द्वारा एक रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसमें किस तरह से महाराजा हरि सिंह ने jammu कश्मीर के इतिहास में रिफॉर्म्स लाए, जो कुरीतियाँ थी उनमें बदलाव लाया। जिस तरह से बाल विवाह उस समय में बहुत चरम में था, छोटे छोटे बच्चियों का बाल विवाह कर दिया करते थे, समाज में जो छोटे वर्ग के लोग थे उन्हें मंदिर में आना मना था। इस तरह के बड़े सारे रिफॉर्म्स जो हैं उनके द्वारा लाए गए और jammu का इतिहास, jammu कश्मीर के इतिहास में एक नया जो है इसमें अक्षर जोड़ा गया। इसी तरह की अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए Greater jammu के साथ। कैमरामैन अर्जुन सिंह के साथ मैं नीतू सिंह, Greater jammu के लिए धन्यवाद।